Madhya Pradesh में एक बार फिर बोर्ड परीक्षाओं का दौर शुरू हो चुका है। 5 फरवरी मतलब आज से 10वीं कक्षा की एमपी बोर्ड परीक्षाएँ शुरू हो चुकी हैं। इसी के साथ ही 12वीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएँ कल से शुरू होनी है, जिसके साथ ही विद्यार्थियों के चेहरे पर चमक है तो कुछ विद्यार्थी मायूस भी नजर आ रहे हैं। इस साल 10वीं बोर्ड परीक्षा के लिए 3868 केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों में प्रदेश के 9.92 लाख विद्यार्थी 10वीं कक्षा की परीक्षाएँ दे रहे हैं। तो वहीं अगर बोर्ड परीक्षाओं में नकल की बात की जाए तो परीक्षाओं में नकल को रोकने के लिए सख्त इंतजाम भी किए गए हैं। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल ने इस बार सख्ती अपनाते हुए कई सारे नियमों में बदलाव किए हैं। एमपी बोर्ड की नई गाइडलाइन के मुताबिक इस बार परीक्षा केंद्राध्यक्ष भी अपने पास मोबाइल फोन नहीं रख सकेंगे। बोर्ड परीक्षाएँ साइबर सेल की निगरानी में होंगी। लेकिन इसके बावजूद भी जिस प्रकार से हर बार सोशल मीडिया पर बोर्ड परीक्षाओं के पेपर लीक होते नजर आ रहे हैं, इस बार भी कहीं-कहीं स्थिति ऐसी ही है। बोर्ड परीक्षा के दौरान अगर किसी भी प्रकार की गोपनीयता भंग होती है तो 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही 10 साल की सजा का भी प्रावधान किया गया है। वहीं नकल रोकने के लिए स्पेशल कमेटी का भी गठन करते हुए बोर्ड परीक्षाओं में नकल रोकने के लिए बोर्ड ने इस बार एडमिट कार्ड में क्यूआर कोड भी लगाए हैं। इसे स्कैन करते ही छात्र का नाम, फोटो, माता-पिता व स्कूल का नाम, साथ ही पंजीयन नंबर सहित सारी की सारी जानकारी सामने आ जाएगी, जिससे ये साफ तौर पर पता चल सकता है कि विद्यार्थी असली है या कोई फर्जीवाड़ा तो नहीं हो रहा। तमाम सख्तियों के बावजूद एक बार फिर परीक्षाओं में धांधली और पेपर लीक की बातें सामने आने लगी हैं। मामला इंदौर का है, जहां पर सोशल मीडिया के माध्यम से पेपर लीक करने की बात सामने आ रही है। टेलीग्राम पर एक ग्रुप है जहां पर कहा जा रहा है कि हिंदी का पेपर यहां से प्राप्त करिए मात्र साढ़े तीन सौ रुपए में, जिसके बाद डीओ ने तत्काल जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही शिक्षा विभाग का यह कहना है कि विद्यार्थी इन झांसों में न आए, इस प्रकार के प्रलोभन सिर्फ आपको परेशानियां दे सकते हैं। अगर किसी के पास इस प्रकार का फर्जी क्वेश्चन पेपर प्राप्त होता है तो उस विद्यार्थी पर और उस व्यक्ति पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। अगर देखा जाए तो बोर्ड परीक्षाओं को लेकर विद्यार्थियों के चेहरे पर उत्साह साफ नजर आ रहा है।
साथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एमपी बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं को ट्विटर के माध्यम से शुभकामनाएं दी हैं। मोहन यादव ने कहा कि तनाव रहित होकर एकाग्रता और आनंद के साथ परीक्षा में भाग लीजिए। आप परीक्षा में अपना सर्वश्रेष्ठ दें, निश्चित ही आपके परिश्रम का सुखद फल मिलेगा। मेरी शुभकामनाएं और आशीर्वाद आप सभी के साथ है। कुल मिलाकर मध्य प्रदेश में पढ़ने वाले दसवीं कक्षा के लगभग 10 लाख छात्र आज पहली परीक्षा दे चुके हैं। इससे पहले भी अगर देखा जाए तो पिछले साल तक कई प्रकार के भ्रमात्मक जानकारी और नकली क्वेश्चन पेपर मार्केट में वायरल हुए थे, जिसके बाद विद्यार्थियों को कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा।
Connected. Disconnected.
विद्यार्थी शॉर्टकट समझते हुए उन क्वेश्चन पेपर को ले लेते हैं, लेकिन परीक्षा की पढ़ाई करने से, तैयारी करने से बचते नजर आते हैं, जिसके बाद उनका परिणाम बिगड़ जाता है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए Aayudh। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर हर जगह मौजूद हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।